हमारी हिंदू संस्कृति में शादी को बहुत ही पवित्र बंधन माना जाता है। किसी भी संस्कृति में शादी बहुत ही पवित्र होता है और जो लोग शादी कराते हैं, विवाह कराते हैं, उन्हें बहुत सारा पुण्य की प्राप्ति होती है, ऐसा समाज के लोगों के द्वारा कहा जाता है। पिछली बार की भांति एक बार फिर से ढाका विधानसभा क्षेत्र के विधायक श्री पवन जायसवाल जी के द्वारा एक सौ इक्यावन कन्याओं का विवाह संपन्न कराने की योजना पर काम किया जा रहा है, जो बहुत ही सराहनीय कदम है। 2010 में जब वे विधायक चुनकर आए थे तो समाज में कुछ अलग करने की दिशा में उन्होंने इस परंपरा की शुरुआत की थी और उस समय लोगों के द्वारा बहुत ही सराहना किया गया था। और कुल मिलाकर देखा जाए तो अभी तक 375 कन्याओं का विवाह उनके द्वारा संपन्न कराया जा चुका है, जो बहुत बड़ा सराहनीय कार्य है और उसका नतीजा है कि वे दोबारा से विधायक चुनकर आए। इस बार 25 फरवरी 2024 को एक सौ इक्यावन कन्याओं का विवाह संपन्न कराने की योजना पर काम बहुत तेजी से चल रहा है। पूर्वी चंपारण, Sitamarhi, Nepal, शिवहर, पश्चिमी चंपारण, मुजफ्फरपुर आसपास के जितने भी जिले हैं वहां से आवेदन आ रहे हैं। यदि जो लोग आवेदन नहीं किए हैं वे लोग अपने अपने स्थानीय जनप्रतिनिधि, मुखिया, सरपंच, वार्ड सदस्य, पंचायत समिति के सदस्य, पैक्स अध्यक्ष, इसके अलावा नगर निकाय के मेयर, वार्ड पार्षद, इन सभी से आवेदन प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि विधायक जी का कहना है कि वे इन सभी के पास डाक के द्वारा आवेदन भेज दिए हैं। यदि वहां से भी आवेदन प्राप्त नहीं हो रहा है तो Ghorasahan, Sitamarhi, Motihari, इन सभी जगह पर आप आवेदन ले सकते हैं। इसके अलावा जनप्रतिनिधियों के द्वारा गांव-गांव जाकर आवेदन दिया जा रहा है। इस बार 21 बैंड बाजा होगा और एक सौ इक्यावन घोड़ों पर सवार होकर दूल्हे राजा अपनी दुल्हनिया को लेने जाएंगे और जो कन्या इसमें आवेदन करेंगे उनको उचित सम्मान दिया जाएगा, बहुत सारा पुरस्कार दिया जाएगा, धन राशि भी उनको दिया जाएगा, जो बहुत ही सराहनीय कार्य है। इससे आसपास के ज़िले के लोग लाभान्वित हो रहे हैं, Nepal के लोग भी इसका लाभ उठा रहे हैं। और जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, यदि आप चाहते हैं कि कुछ लोगों का भला हो जाए तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बाकी हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।